नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का एक बार पिस से हमारे यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की वीडियो में एक नई खबर अधार कार्ट से जुड़ी खबर है दोस्तों आप किस परकार से आपको आधार कार्ट में चैंजिस करना है तो दोस्तों आपको यहाँ पर एड्रेस के लावा, email ID, mobile number, दोस्तों इसके लाव अपना date of birth, name, सब कुछ आप यहाँ पर चैंज कर सकते हैं, और दोस्तों इसकी क्या limitation है या आपको कितनी बार आप महिने में change कर सकते हैं इस वीडियो में आपको हम पूरा detail में बताने वाले हैं तो दोस्तों आगे बटने से पहले हमार चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe जरूर कर दीजेगा और दोस्तों प्लीज आपसे request है कि वीडियो क end तत जरूर देखेगा तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं आपको यहाँ पे डेमो के रूप में बताने जा रहे हैं कि आप किस परकार से changes कर सकते हैं आपने अधार कार्ट के अंतरगत तो दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले चोबी आधार कार्ट की official website uidai.gov.in को open कर लेना आपने mobile की किसी भी browser में और दोस्तों यदि आप computer में आप इसे open कर लीजीगा तो दोस्तों इसे open करने के बाद में आपको यहाँ पे निचे थोड़ा सा scroll down करना है और दोस्तों आपको यहाँ पे एक option देखने को मिलेगा update your address online तो दोस्तों इसको देखके आप बिल्कुल भी confused मत होईएगा क्योंकि दोस्तों यह जो option था वो पहले भी था और दोस्तों इसी option के अंतरगत आपका जो सारा data है यानि आप name, data of birth सारा इसमें आपको यहाँ पे अंदर आपको देखने को मिलेगा और दोस्तों आप किस गलत है तो दोस्तों आप उसे changes नहीं कर सकते उसमें आपका valid name, address जो भी है उसको होना चाहिए उसी के आधार पर आपका जो है changes किया जाएगा तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे टेप करना है जो update your address online पे उस पे आपको यहाँ पे टेप आद में आपको यहाँ पे जो सब आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है तो इसमें लिकावा you can now update your name, date of birth, gender, address and language online आप अप change कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपने पहले से change किया है तो दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे में एक option दिखेगा आप यहाँ पे चेक status update यानि आप status अपना देख सकते है कि आपका update हुआ है तो आप नहीं हुआ है तो दोस्तों उपर में आपको वापस में लेके चलता हूँ और यहाँ पे आपको click करना है जो proceed to update आधार पे तो दोस्तों यहाँ पे आपको click करना है तो दोस्तों यहाँ पे आपको click करने के बाद में update जो आधार update portal है वो आपको यहां पर show कर देगा, इसके अंतर गत्र, सबसे पहले आपको यहां पर अपने अधार कार्ड के नंबर दर्ज करने है, और दोस्तों उसके बाद में आपको केप्छा फीलड करने के बाद में send otp में तो दोस्तों में send κोम के ग्लिक करने के बाद में आपको यह पर enter ontp आएंके, enter, otp जो enter करने के बाद, मैं, आपको यहाँ पे login हो जाना है तो दोस्तों, आपको यहाँ पे अपने UTIP एंटर करने के बाद, आप अधार क्ड से यहाँ पर log in हो जाओगे, दोस्तों, उसमें आप changes करने के लिए, आपके सामने, अधार update पोर्टल यहां पर आपको नज़र आएगा तो दोस्तों इसके इंतरगत आपको यह उपर में नज़र आएगा अपडेट जो demographic data including address तो दोस्तों इसके माद इसे आप जो चेंज कर सकते हो यदि आपके पास वेलिडेशन लेटर आयवाय सेक्रेट को जो कोड है उसके माद इसे चेंज करना चाहते हो तो दोस्तों आपको यहां पर नीचे में ओप्सन दिया जाएगा तो दोस्तों इसके लिए आपको यहां पर जो आपको चेंज करने के लिए आपको यहां पर अपडेट जो डेमोग्राफिक्स डाटा इस पर आपको यहां पर प्लिक करना है तो दोस्तों जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो दोस्तों आपको यहां पर फिर से एक नया जो इंटरफेस है वो आपको यहां पर नजर आएगा तो दोस्तों अब आप यहाँ पी देख रहे होगी अपडेट रिक्वेस्ट पॉर आधार जो आपके जो भी आधार नमबर है दोस्तों वो आपको यहाँ पे उपर में 100 कर दिये जाएंगे और दोस्तों आपको यहाँ पे option दिया गया है कि select any of the following आधार कार्ड जो आधार डाटा फिल्ड है उसमें से दोस्तों आपको यहाँ पे कोई साँ आप चेंज करना चाहते हैं दोस्तों उसको आपको यहाँ पे select करना है तो दोस्तों आप जिससे language select change करना चाहते हैं language में आप कर सकते हैं इसके अलावा नेम में दोस्तों आपको दोस्तों यहां पे लिकावा है कि नेम आप तीन अटेंट्स लेप्ट यानि आप तीन बार चेंज कर सकते हैं अपने नाम में परिवरतन और इसके अलावा जेंडर आप चेंज करना चाहते हो तो दोस्तों आपको जेंडर में आपको भी चेंज कर सकते हैं तो दोस्तों इसके माद इम से दोस्तों आपको यहां पे जेंडर नेम जो भी आपका है दोस्तों वो आप इसमें चेंजिस कर सकते हैं और दोस्तों आपको यहां पर mobile number, email और सब को यहां पर चेंज करना है. जिस पी आपको फिल्ड में चेंज करना है दोस्तों उस पे आपको यहां पर टेप टिक कर लिएना है और दोस्तों आपको जैसे address पे प्लेट न बहर रहेचादू करना चाहते हैं तो यहां पर जेंडर में चेंजेज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं और दोस्तों आपको यहाँ पे कुछी टाइम में आपको यह वो मुबाइल नमबर और इमेल आईडी भी अपना घर बेटे आप चेंज कर सकते हैं आपको यहाँ पे किसी भी आधार enrollment center पर जाने की आप सकता नहीं पड़ेगी तो दोस्तों इस पर आपको check out करने के बाद में आपको यहाँ पर proceed पर क्लिक करना है और दोस्तों आपको यहाँ पर कोई भी एक अपना valid eye to prove जो मैंने पहले भी आपको यहाँ बता चुका हूँ और दोस्तों अब आप पीजीली आप है जो आधार कार्ड में अपडेट कर सकते हैं तो दोस्तों यह था आज का वीडियो वीडियो में आपको कोई भी डाउट होता कराqualified कर पर कि सकते हैं झाल झाल